hi hello friends, date पर जा रहे हैं या किसी professional meeting में जा रहे हैं इस अच्छी सी जगए पर किसी अच्छे से restaurant में वहाँ पर menu देखा कि आला कार्ट बोलते हैं आला कार्ट से कुछ order कर रहे हैं ओके इन सब चीजों में इन सब वर्ट्स में कहां प्रॉब्लम्स आती हैं और हम किस तरह के से इनको अच्छे से पढ़ सकते हैं बोल सकते हैं और कर सकते हैं इंप्रेशन मैंटर्स ते मोस्त तो मैं आपका दोस्त नीरज फ्रॉम दे क्वेंच आज आपको लेकर के चलता हूं रेस्टरांट टिप्स के उपर रेस्टरांट में किस तरह के से और कर सकते हैं और कुछ जो डिशिस हैं या डिजर्ट हैं उनको किस तरह के से बोल सकते हैं तो चलिए आप रेस्टरांट में जाते हैं रेस्टरांट ओके कुछ लोग इसको रेस्टरेंट या कुछ और बोलते हैं but the correct pronunciation is restaurant restaurant में जाते हैं और वहां पर menu देखते हैं जिसमें कभी-कभी लिखा होता है आला कार्ट येस गलत तरीके से प्रणाउंस करने पर ये आला कार्ट है या कुछ और तरीके से प्रणाउंस करने पर कुछ लोग कुछ अलग तरीके से बोलते हैं ऐसा समझ लेते हैं क्योंकि नॉलेज नहीं होता so it is a word taken from French and is pronounced as आ-ला काट okay simple आ-ला काट आला काट क्या होता है आला काट is a menu जहां पर multiple dishes होती है अलग-अलग तरीके से आपको order करना पड़ता है one plate of this one plate of that something like that okay so that is an आला काट menu next है अब आपके पास में dishes हैं सबसे पहले dish यह एक टाइब का spring roll है okay spring roll से पहले कुछ लिखा हुआ है ज़रा सोची कि आप क्या पढ़ते आए हैं अभी तक most of the times लोग इसको onion पढ़ते हैं लेकिन यह onion होता है ठीक है onion spring roll next dish है हमारी जी हाँ सुनके मूँ में पानी आएगा देखके भी मूँ में पानी आएगा यह है pizza with jalapeno cheese dip pizza ना की pizza और jalapeno ना की jalapeno लोग बोलते हैं इस तरीके से क्योंकि यह दोनों ही foreign language words है pizza जहां Italian से आया है jalapeno Spanish से आया है अब आप starters ले चुके है main course ले चुके है drinks के लिए कुछ order कर रहे हैं drinks में आपने देखा fancy सा नाम दिख रहा है m-o-j-i-t-o यह है mojito again यह Spanish से लिया हुआ word है और pronounced as mojito ना की mojito अगर आप mojito बोलता है है तो आज से correct कर लीजे कोई दिकत नहीं है लेकिन यह है mojito okay so अगर इस एक order में इसको बोले तो I had onion spring roll in the starters pizza with jalapeno cheese dip for the main course mojito as a drink okay and last but not the least I ordered some desserts desserts yes कुछ लोग बोलते है desert order किया है desert is Registan Registan थोड़ी order करते हो खाने में desserts there is a difference between the pronunciation तो वो होती है desserts यानि कुछ भी मीठा जो आप last में खाने में order करते हैं तो यह होगया desserts so this is how you make an impression on the other person who is sitting with you और सही तरीके से बोलने पर लोग आपसे definitely impressed होते हैं क्योंकि उनको पता होता है कि सामने वाले के पास में अच्छा knowledge है ठीक है तो एक बार फिर देख लेते हैं restaurant जो हमारा पहला word है onion ना कि onion आला काट menu ना कि आला कार्टे और something else आला काट pizza, jalapeno cheese dip, mojito and desserts तो आज के लिए इतना काफी है उमीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर आपको वीडियो पसंद आया है और आप कुछ और जानकारी चाहते हैं तो comment box में comment जरूर कीजिए और मुझे और वीडियो बनाने के लिए motivate करते रहिए और हाँ इस वीडियो को लाइक करना ना भूले और मेरे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन अगेन बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूले